नमस्कार आप सभी को। कल IBPS Clerk Pre का result आया और काफ़ी सारे बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ। तो जब मैं उनके कमेंट्स वगैरह ये सब पढ़ रहा था, उनके रिव्यूज़ देख रहा था, तो काफ़ी सारे बच्चों के कमेंट्स बहुत ज़्यादा नेगेटिव थे। कह रहे थे कि 75 नंबर आए नहीं हुआ, 80 नंबर स्टेट से आए मेरा नहीं हुआ, अब मेरा मन कर रहा है कि मैं तैयारी छोड़ दूं। काफ़ी सारे बच्चे तो यहाँ तक कह रहे थे कि मैं सुसाइड कर लूँ, राइट। तो भाई देखो, मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं हूँ कि मैं चार डायलॉग रट कर आऊँ और आपको ज़बरदस्ती मोटिवेट करूँ। मैं अपनी 12 साल की जो टीचिंग जर्नी है, जो एक्सपीरियंस है, उसके आधार पर ही आपको कुछ एडवाइस कर सकता हूँ। आप सुसाइड कर लो, आप तैयारी छोड़ दो, है ना, आप पढ़ना लिखना छोड़ दो, है ना, आप घर पर बैठ जाओ, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क सिर्फ आपके माँ बाप को पड़ सकता है, आपके कुछ क्लोज लोग जो क्लोज रिलेटिव हैं उनको पड़ सकता है, बाकी इस सोसाइटी को, समाज को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक दो दिन लोग बात करेंगे, उसके बाद आपको भूल जाएंगे। अब दूसरा रास्ता क्या है? तो भाई दूसरा रास्ता ये है कि आप कोर्स करेक्शन करो, राइट, कि जो जो आपसे गलतियां हुई, जो जो मिस्टेक हुई, आप उनको सुधारो, राइट। तो आप ये सोचो कि एग्जाम में फेल होने के क्या रीजन हो सकते हैं और आगे जो एग्जाम आने वाले हैं, IBPS PO का, SBI PO, SBI clerk का नोटिफिकेशन आने वाला है, बड़े-बड़े एग्जाम्स आने वाले हैं, है ना, पाइपलाइन में है, तो मेरे इस result का इंपैक्ट आगे आने वाले एग्जाम्स में ना पड़े, ये आप सोचिए। देखो, बहुत सारे लोग लाइफ में फेल होते हैं, failure is a part of life, right. Japan जैसा कंट्री, उसमें इतने सारे भूकंप आते हैं, राइट, फिर भी वो हर बार खड़ा होता है और आज भी कई सारे चीजों में बहुत सारे बड़े-बड़े देशों से वो बहुत आगे है, राइट। तो आपको पॉजिटिवली आगे बढ़ना है, ये नहीं सोचना कि ये result आया तो तैयारी छोड़ दूं, क्योंकि आप सही तैयारी छोड़ दोगे तो उससे कोई result नहीं निकलने वाला, है ना, कोई आपके लिए आंसू नहीं बहाने वाला, जो नुकसान होगा वो आपका ही होगा। <clears throat> लेकिन अगर आप सक्सेसफुल हो गए तो आपके पास बताने के लिए अपनी खुद की कहानी होगी, आपको दूसरे की कहानी से मोटिवेट होने की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद की सफलता की एक कहानी होगी। तो आपके जो फेल होने के दो रीजन हो सकते हैं, या तो आपकी प्रिपरेशन में कोई शॉर्टकमिंग्स रही, या फिर कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स। एक्सटर्नल फैक्टर्स का मतलब सपोज कोई <laughs> मान लो आप एस्ट्रोलॉजी में मानते हो तो शनि की साढ़े साती चल रही है, राहु की महादशा चल रही है, घर में कोई बीमार है, आप खुद बीमार हो, है ना, तो इनको तो आप कंट्रोल कर नहीं सकते, राइट। हो सकता है कोई कारण रहा हो, है ना, एग्जाम आपका इसलिए अच्छा नहीं हुआ कि आपकी तबीयत उतनी ठीक नहीं थी, या एग्जाम सेंटर में माउस ढंग से काम नहीं कर रहा था, या आप थोड़ा लेट हो गए, है ना, आपका मूड अच्छा नहीं था, मतलब कुछ भी हो सकता है। और दूसरा है प्रिपरेशन में थोड़ी सी शॉर्टकमिंग्स, राइट। तो इसमें तो हम बहुत ज्यादा कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हाँ इसमें हम बहुत कुछ कर सकते हैं।
राइट। तो आगे आने वाले जो एग्जाम है, जैसे कि आईबीपीएस पीओ का एग्जाम आ रहा है या जो आने वाले नोटिफिकेशन है, उनके लिए आपको क्या करना है कि लेट सपोज अभी तक आप क्वांट को या किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को कम टाइम देते थे। लेट सपोज आप इंग्लिश कम पढ़ रहे थे, आप अभी तक उसको दो ही घंटे दे रहे थे या एक घंटे दे रहे थे या बिल्कुल ही नहीं पढ़ रहे थे, आपने बिल्कुल भगवान भरोसे छोड़ रखा था कि एग्जाम में ही देखूंगा जो होगा, है ना। तो उन चीजों पर आप काम करो। डेली एक मॉक टेस्ट लगाओ आने वाले एग्जाम के लिए। आईबीपीएस पीओ प्री का एग्जाम है सपोज, तो उसके लिए रोज एक मॉक टेस्ट दो। वहां पर आप उसको प्रॉपर तरीके से एनालाइज करो कि वहां पर मेरे कौन-कौन से सवाल गलत हो रहे हैं, राइट, और उन टॉपिक्स पर थोड़ा सा काम करो, ध्यान दो, राइट। तो ये काम आपको करना है, अपनी शॉर्ट कमिंग्स पर काम करना है। एक्सटर्नल फैक्टर्स तो कल भी थे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे, राइट। तो उन पर आपको बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। डिप्रेस होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, बिकॉज मैं अपने इतने साल की जर्नी में देखता हुआ आ रहा हूं, बहुत सारे बच्चों के पांच-पांच एग्जाम क्लियर नहीं होते लगातार, पांच-पांच छह-छह बार फेल होते जाते हैं और सातवीं आठवीं बार वो हर एग्जाम को लगातार क्लियर करते चले जाते हैं, क्योंकि वो अपनी जो भी कमियां रही हैं उनको सुधारते हैं, सीखते हैं, आगे बढ़ते हैं। और जो लोग तैयारी छोड़ देते हैं उनको कोई भी याद नहीं रखता है। आप यकीन मानकर चलिए, आपके पास अगर कोई और बेटर ऑप्शन हो बैंकिंग से अच्छा, तो आप बिल्कुल तैयारी छोड़ दो और वहां पर आप लग जाओ, उसकी तैयारी कर लो या उस काम को कर लो। आपको लगता है कि किसी किराने की दुकान पर बैठकर सामान बेचने से मुझे ज़्यादा फायदा हो सकता है, तो डेफिनेटली आप वो काम कीजिए, है ना। आपका उसमें इंटरेस्ट है, दिलचस्पी है, तो वो काम कीजिए। लेकिन अगर आपके पास कोई और बेटर ऑप्शन नहीं है, राइट, तो आप जो है तैयारी को कंटिन्यू रखिए, है ना। शॉर्ट कमिंग्स अपनी आइडेंटिफाई कीजिए, मॉक ज़्यादा लगाइए, प्रिपरेशन टाइम जो आप किसी किसी सब्जेक्ट को कम दे रहे थे वो थोड़ा सा ज़्यादा दीजिए, है ना। तो अगले एग्जाम में आप बहुत अच्छा कर पाओगे। अदरवाइज यहीं पर हताश और निराश होकर, डिप्रेस होकर आप बैठ गए तो आप ना तो आईबीपीएस पीओ निकाल पाओगे, एसबीआई पीओ, एसबीआई क्लर्क तो भूल ही जाओ, राइट। तो अब फैसला आपका है कि आपको क्या करना है। उम्मीद करता हूं कि मेरी बात आप समझ पाए होंगे। तो आपको कमेंट करके मुझे बताना है कि यस सर, आगे मैं अपनी शॉर्ट कमिंग्स पर काम करूंगा और अगला एग्जाम पूरी तरीके से पूरी जी जान लगाकर ट्राई करूंगा और कोशिश करूंगा कि उसमें पॉजिटिव रिजल्ट आए, right. Thank you so much.